और प्रधानमंत्री narendra modi अपने ब्रुनई के दौरे के बाद अब सिंगापुर पहुंच चुके हैं। यहां वो राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्नम और प्रधानमंत्री lawrence wong समेत कई वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण दो दिनों का दौरा है। भारतीय समुदाय ने प्रधानमंत्री narendra modi का बहुत ही गर्मजोशी से स्वागत किया। अपनी यात्रा में वो सिंगापुर के व्यापारिक नेताओं से भी, इंडस्ट्री के सी ई ओ से भी मिलेंगे। सिंगापुर पहुंचने पर प्रधानमंत्री narendra modi का भव्य स्वागत हुआ। प्रधान जो भारतीय समुदाय है उन्होंने उनके स्वागत में गीत गाए और प्रधानमंत्री narendra modi भी बिल्कुल एक मराठा अंदाज में, महाराष्ट्रन अंदाज में पूरी तरह से वहां ढोल बजाते नजर आए। सुनिए। और इससे पहले आज सवेरे उन्होंने सुल्तान बोलकिया के साथ द्विपक्षीय बैठक की। दोनों नेताओं ने रक्षा, व्यापार, शिक्षा, तकनीक और स्वास्थ्य जैसे अहम मुद्दों पर बातचीत की। डेलीगेशन लेवल की बातचीत और बैठक के बाद भारत और ब्रुनई के बीच एम ओ यू पर हस्ताक्षर भी हुए। उन्होंने बंदर सेरी बेगवान और चेन्नई के बीच सीधी फ्लाइट शुरू करने के निर्णय का भी स्वागत किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री narendra modi जहां अपने भव्य स्वागत के लिए उन्होंने ब्रुनई के सुल्तान और शाही परिवार दोनों का आभार जताया, वहीं उन्होंने हिंद प्रशांत महासागर, और यह बहुत महत्वपूर्ण बात है, हिंद प्रशांत महासागर में मुक्त आवाजाही पर बल दिया और इशारों ही इशारों में चीन पर निशाना साधा। चीन का नाम लिए बिना प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि भारत विस्तारवाद नहीं विकासवाद का समर्थक है।
आतिथ्य सत्कार के लिए मैं आपको और पूरे शाही परिवार का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं।
पहली बार भारत के प्रधानमंत्री का ब्रुनेई दौरा कई मायने में खास साबित हुआ। कूटनीतिक संबंध स्थापित होने के चालीस साल बाद हुए पहले दौरे में प्रधानमंत्री narendra modi ने ऐलान किया कि ये रिश्ता अब और महत्वपूर्ण होगा। अब से हर हफ्ते ब्रुनेई की राजधानी बंदर सेरी बेगावान से चेन्नई तक की सीधी उड़ान होगी। इसके अलावा भी दोनों देशों के बीच कई समझौते हुए। वहीं दक्षिण चीन सागर में चीन की दबंगई को जवाब देते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने उसे विस्तारवाद पर घेरा है।
इंडो पैसिफिक रीजन में ब्रुनई का महत्वपूर्ण साझेदार रहा है। भारत हमेशा आसियान सेंट्रलिटी को प्राथमिकता देता आया है और आगे भी देता रहेगा। हम अनक्लॉस जैसे अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के तहत फ्रीडम ऑफ नेविगेशन और ओवरफ्लाइट्स का समर्थन करते हैं। हम सहमत हैं कि इस क्षेत्र में कोड ऑफ कंडक्ट पर सहमति बने। हम विस्तारवाद नहीं, विकासवाद की नीति का समर्थन करते हैं।
अपने दौरे के अगले दिन प्रधानमंत्री मोदी ने ब्रुनई के सुल्तान से उनके महल में मुलाकात की। इसे दुनिया का सबसे बड़ा महल माना जाता है, जिसमें सत्रह सौ कमरे और बाईस कैरेट सोने के गुंबद हैं। यहाँ पीएम मोदी ने सुल्तान के साथ लंच किया। मेन्यू में मोतीचूर लड्डू और मैंगो केसर पेड़ा शामिल था। पीएम मोदी दो देशों की अपनी यात्रा के पहले चरण में मंगलवार को ब्रुनई पहुंचे थे। यहाँ उनका भव्य स्वागत हुआ। वो ब्रुनई के सुल्तान हाजी हसलन बोकलिया और उनके करीबी परिवार के सदस्यों से दुनिया के सबसे बड़े महल इस्ताना नूरुल ईमान में मिले। इससे पहले एयरपोर्ट पर शहजादे अल मुहतदी बिल्लाल ने उनका स्वागत किया। उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। इसके बाद पीएम मोदी ब्रुनई की उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद पहुंचे। ब्रुनई की राजधानी बंदर सेरी बेगवान के होटल में भारतीय समुदाय के लोगों ने उनका स्वागत भी किया। ब्रुनई के बंदर सेरी बेगावान में बनी उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे खूबसूरत मस्जिदों में से एक है। इसे भारत के ताजमहल की तर्ज पर बनाया गया है। इसका निर्माण उन्नीस सौ अट्ठावन में कराया गया था। इसे इटली के एक डिजाइनर और ब्रिटिश इंजीनियरों ने बनाया है। ब्रुनई का दौरा पूरा कर प्रधानमंत्री मोदी सिंगापुर रवाना हो गए। तीन दिनों का यह दौरा मोदी सरकार के एक्ट ईस्ट पॉलिसी के दस साल पूरे होने पर हो रहा है। इससे पहले वियतनाम और मलेशिया के राष्ट्रपति ने भारत का दौरा किया था। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी तिमोर लेस्ते का दौरा करके लौटी है। यह दिखाता है कि भारत दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र को कितना महत्व देता है। aaj tak ब्यूरो।